हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग। तो आज के इस वीडियो में हम बताएंगे कि क्या जो जनधन खाते में पैसा आएगा वो सबको मिलेगा और कितना मिलेगा और कितने माह तक ये भुगतान होगा और ये क्यों दिया जा रहा है, सारा कुछ डिटेल इसी वीडियो पर दूंगा। तो वीडियो को छोड़कर कहीं मत जाना दोस्तों, वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना। साथ ही साथ चैनल पर नए आए हो तो चैनल को देखो नीचे रेड बटन होगा उसको दबाकर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन बगल में होगा उसको भी दबा के ऑल पर सेलेक्ट कर लेना। तो चलिए आज के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात आती है बैंक खाता है तो सबको मिलेगा तीन माह तक पैसा। तो ये क्या है, तो जैसा कि आप लोग जानते हो क्यों मोदी जी ने नया नियम लागू किया है इस लॉकडाउन के कारण, क्योंकि काफ़ी लोग जो है गरीब लोग बेरोज़गार हो रहे थे और घर ही में रह रहे थे और काम जो है उनका छूटा हुआ था, तो इन्होंने जो है पाँच सौ रुपया प्रति माह देने का घोषणा किया है। और जिसके अंतर्गत जिनके पास जनधन खाता बनाया है, इन जिनका है, ठीक है, तो उनके हर माह जो है पाँच सौ रुपया मिलेगा, ठीक है। लेकिन ये जो पैसा है ये किस प्रकार से मिलेगा ये भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो में डिटेल में। तो देखिए, जैसे कि आपके खाते का संख्या है अकाउंट नंबर, तो अकाउंट नंबर जो है सीरियल वाइज से आपको पैसा मिलेगा, आपको जाकर वहाँ पर भीड़ नहीं लगाना है। मोदी जी ने जो है एक और ट्री है यहाँ पर एक तरीका बताया है जिससे आपको भीड़ भी नहीं लगेगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको अपना अकाउंट नंबर जो लास्ट है, लास्ट का जो अंक होता है, ठीक है, उसको आप देख लीजिए। जीरो से एक अगर आता है तो आपको दो अप्रैल से जो है दो अप्रैल को पैसा जमा हो जाएगा और तीन अप्रैल को आप जा सकते हैं पैसा निकालने के लिए। और अगर अंतिम का दो तीन रहेगा, ठीक है, तो आपको चार अप्रैल को जाना है। और चार से पाँच रहेगा अंतिम में तो आपको सात अप्रैल को जाना है। और छः सात अगर अंतिम में रहता है आपका अकाउंट नंबर तो आपको आठ अप्रैल को जाना है। और जिनका आठ से नौ रहेगा लास्ट में तो उनको आपको नौ अप्रैल को जाना है, जिनका पैसा छः अप्रैल को ही आ जाएगा। तो अब दिखाता हूँ कि मैसेज जो है आपको किस प्रकार का आएगा। अगर इस प्रकार का मैसेज आपको आ जाता है देखा तो आपके फ़ोन में ऐसा मैसेज आप लोग को अगर आ जाता है तो समझ जाइए कि आपका जो पैसा है वो आ चुका है। और जैसा मैंने डेट बताया उस तारीख को आपको जाकर पैसे निकाल लेने हैं। तो आपको जो है पाँच पाँच सौ रुपये करके तीन महीने दिए जाएंगे आपके अकाउंट में, जनधन खाते में। तो और इस प्रकार से, ठीक है, आपको मिलेगा पैसा। और और देखिएगा कैसे आप सिलेंडर फ्री में जो है मिलेगा, तीन सिलेंडर, वो भी इसका भी वीडियो में बना दी बना दूंगा। और ज़्यादा और भी कुछ कमेंट करना है, अगर आपको और कुछ का भी वीडियो चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा।